नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है HDV News पर। इस समय मैं जिस स्थान पर मौजूद हूं ये है सिविल लाइंस का वही शीश महल, जिसको लेकर के पिछले लगातार 26 घंटे में देश भर में जो चर्चाओं का दौर है वो बहुत ज़्यादा शुरू हो चुका है कि आखिरकार ऐसा क्या है इस शीश महल में। क्योंकि आपको बता दें बाहर से हम रिपोर्टिंग कर रहे हैं, बाहर से जितना हो सकता है मेरे कैमरामैन आपको विजुअल्स दिखाने का प्रयास करेंगे, क्योंकि लगातार यहाँ पर जो है पत्रकारों को अंदर नहीं जाने दिया जा रहा है। एक तरफ जो आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता कल से बैठ करके बोल रहे हैं कि यहाँ पर जो है ये 24 घंटे आम जनता के लिए खुला रहता है, लेकिन पत्रकार जो यहाँ कल से जुटे हुए हैं उनको नहीं जाने दिया जा रहा। आज सुबह बदसलूकी भी यहाँ पर पत्रकारों से हुई है, मैनहैंडल उनको किया गया है, यहाँ पर माइक जो है वो छीना गया है। तो किस प्रकार से यहाँ पर एक तरफ क्लेम कुछ और किया जा रहा है कि आम जनता के लिए खुला खुला हुआ है, दूसरी तरफ सच्चाई कुछ और है। बहरहाल अब वापस अगर हम बात करें विषय की, शीश महल, शीश महल इसको इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि इसमें जो चीज़ें लगी हुई हैं, यहाँ पर रेनोवेशन के नाम पर जो खर्चा किया गया है वो दरअसल सवालों के घेरे में है। टाइम्स now भारत ने दरअसल इस Operation Sheesh Mahal की शुरुआत की और अब इसमें पार्ट टू जो है वो सामने आ चुका है और धीरे धीरे उसमें खुलासा हो रहा है। शुरुआती दौर में जो यहाँ पर खुलासा किया गया है पार्ट टू में, उसमें यहाँ पर सवाल उठ रहे हैं सबसे पहले आवंटन को लेकर के कि 45 करोड़ रुपए जो इसमें लगाए गए हैं इस शीश महल के अंदर, उसमें आवंटन जो है यहाँ पर ओपन टेंडर निकलना था अगर कुल 45 करोड़ रुपए जो इसमें रखना है। और आज संजय सिंह खुद जो यहाँ पर राज्यसभा सांसद है आम आदमी पार्टी के, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि 30 करोड़ रुपया जो है यहाँ पर इसमें लगना था, पीडब्ल्यूडी ने जो एस्टीमेट दिया था। तो यहाँ पर आपको बता दें एक लीगल चीज़ ये है कि 10 करोड़ से ऊपर अगर यहाँ पर खर्चा आएगा किसी भी टेंडर में तो उसका ओपन टेंडर निकाला जाता है। यानी कि ओपन टेंडर में आप कोई भी आकर के आप में से हम आप में से कोई भी अगर उस बिजनेस में है तो आकर के उस टेंडर के लिए अप्लाई कर सकता है। तो यहाँ पर 5 बार आवंटन हुआ और आपको जान करके आश्चर्य होगा कि पांचों बार जो यहाँ पर राशि थी आवंटन की वो 10 करोड़ रुपए से कम थी, क्योंकि उसमें सीधे तौर पर कानून ये कहता है कि अगर 10 करोड़ रुपए से 1 रुपया भी कम है तो यहाँ पर कोई भी ओपन टेंडर निकालने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि यहाँ पर डिपार्टमेंट की तरफ से सीधे तौर पर कॉन्ट्रैक्ट जो है वो यहाँ पर दिया जाता है। तो इसीलिए ये जो राशि है, दो बार आप देखेंगे उस अगर राशि को तो एकदम 9 करोड़ से ऊपर है लेकिन 10 करोड़ से कम है, एक बार जो 8 करोड़ से ऊपर है लेकिन 10 करोड़ से कम है। वो इसीलिए ताकि ये राशि जो है 45 करोड़ सीधे ना हो, क्योंकि उसमें ओपन टेंडर खुलेगा, कोई भी आकर के अप्लाई कर सकता है, तो उसमें यहाँ पर ज़्यादा झोल हो सकता है, इसलिए यहाँ पर ये तमाम सवाल जो है उठ रहे हैं। और दूसरी बात, यहाँ पर आम आदमी पार्टी यानी कि आम आदमी के लिए बनी पार्टी, अब वो आम आदमी पार्टी इतनी ज़्यादा खास हो चुकी है, खास तौर पर जब से Arvind kejriwal पर सवालिया निशान उठ रहे हैं, क्योंकि खुद ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं, खुद क्लेम किया जाता था जब ये आम आदमी पार्टी बनी कि हम तो आम आदमी हैं, हम तो जो है 4-5 कमरों के उसमें रह लेंगे, बंगले में रह लेंगे, लेकिन एक दफ्तर चाहिए होगा सबके लिए। वो वीडियोस पब्लिक डोमेन में है, वो कोई नई बात नहीं है इसमें। लेकिन उसके अलावा अब जैसे खुलासे हो रहे हैं, कल के खुलासे के बारे में हमने आपको बताया था जिसमें पर्दों को लेकर खुलासा हुआ था, मार्बल को लेकर खुलासा हुआ था, अब जो इसमें नए खुलासे हो रहे हैं, पंद्रह बाथरूम और एक एक लाख रुपए की फिटिंग उसके अंदर। एक एक लाख रुपए का ऐसा क्या वॉश बेसिन है, शॉवर चाहिए होगा, ज़्यादा से ज़्यादा आपको जो है सीट इस्तेमाल करने के लिए चाहिए होगी, उसमें एक एक लाख रुपया और वो भी पंद्रह बाथरूम। चलिए और आगे बढ़ते हैं, आवंटन की बात भी हमने आपको बताई। अब जो खुलासा हो रहा है यहाँ पर बिजली को लेकर के, दिल्ली का जो यहाँ पर मॉडल आम आदमी पार्टी पेश करती है उसमें कहीं ना कहीं बिजली पर बड़ी बातें करती है। और मुझे याद आ रहा है Arvind kejriwal का वो वीडियो जब शीला दीक्षित को लेकर के वो सवाल पूछते थे कि 10 एसी कैसे लगा सकती है शीला दीक्षित, वो जो उसमें बिल आएगा बिजली का बिल, वो तो हम और आप जैसे टैक्स पेयर भरते हैं। और कितना अपार समर्थन मिला था दिल्ली की जनता को, घर घर घूमते थे मीटर काटने के लिए Arvind kejriwal. लेकिन अब यहाँ पर इसी शीश महल में बिजली की फिटिंग कितने की की जाती है, जो यहाँ पर बिजली के अप्लायंसेज जो हैं वो यहाँ पर लगाए जाते हैं, दो करोड़ अट्ठावन लाख रुपए। जी हाँ, दो सौ अट्ठावन रुपए नहीं, दो हजार अट्ठावन रुपए नहीं, बीस हजार अट्ठावन रुपए भी नहीं, दो करोड़ अट्ठावन लाख रुपए, जिसमें सीधे तौर पर अट्ठासी लाख रुपए की स्मार्ट लाइटिंग है। मेरे कैमरामैन थोड़ा सा आपको लाइटिंग दिखाने का प्रयास करेंगे यहाँ पर। स्मार्ट लाइटिंग, स्मार्ट लाइटिंग का मतलब है यहाँ पर कि जब आप चलेंगे तो लाइट ऑन हो जाएगी, जब आप हटेंगे तो लाइट बंद हो जाएगी। ये स्मार्ट लाइटिंग है। उसके अलावा अगर बात की जाए तो यहाँ पर स्मार्ट फैन, सीलिंग फैन, वो सीलिंग फैन की अगर बात की जाए तो कितने रुपए का सीलिंग फैन आएगा? पाँच सौ रुपये, छः सौ रुपये, हज़ार रुपये। चलो अच्छी क्वालिटी आपको लेना है कि थोड़े साल चल जाए, पंद्रह सौ, दो हज़ार, बहुत ज़्यादा हद है तो तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार रुपये। सवा छः लाख रुपए के ceiling fan, smart ceiling fan, वो जो पाँच रुपए का पेन लेकर के घूमते थे अपनी पॉकेट के अंदर, वो ऐसे खुली शर्ट में, ऐसे फटी चप्पल में घूमते थे कि हम तो आम आदमी, आम जनता के लिए जो है हम निकले हुए हैं, क्या करेंगे हम, गाड़ी बंगला कुछ नहीं चाहिए। एफिडेविट एक लिखा था 2013 में, 2013 में पहली बार सरकार बनी थी, सवा छः लाख रुपए सीलिंग फैन। और आश्चर्य होता है लाइटिंग पर, स्मार्ट लाइटिंग पर अट्ठासी लाख रुपए। क्या ये वर्थ इट था यहाँ पर अट्ठासी लाख रुपए? और जो यहाँ पर कहा जा रहा है बार बार, सवाल इसलिए उठ रहे हैं, कहा जा रहा है कि 80 साल पुराना घर है, उसकी बार बार छत गिर रही थी, तो अट्ठासी लाख रुपए की लाइटिंग लगा करके छत उसकी रुक गई। ये यहाँ पर इसीलिए जो है ये बात जो है गले से नीचे नहीं उतर रही है कि अगर आपको रेनोवेशन कराना था तो उसमें सीमेंट का इस्तेमाल होता, उसमें जो है हार्ड रेनोवेशन यहाँ पर होता, लेकिन स्मार्ट लाइटिंग और स्मार्ट यहाँ पर सीलिंग फैन लगाने से कौन सा यहाँ पर जो है छत गिरने से बच रहा था, इसलिए यहाँ पर सवाल उठ रहे हैं। दो करोड़ अट्ठावन लाख रुपए बिजली बिजली करते घूमते फिरते रहते हैं। बिजली का हमने बिजली माफ़ कर दी, बिजली क्रांति पूरी दुनिया आज फॉलो कर रही है हमारा बिजली का मॉडल, हर जगह बिजली फ्री, बिजली फ्री, बिजली फ्री। हालांकि उसमें भी कितनी सच्चाई है वो हम बार बार आपको बता चुके हैं। 200 यूनिट का जो उसमें पूरा झोल था उस पर दो करोड़ अट्ठावन लाख रुपए बिजली की फिटिंग पे इस्तेमाल किए गए हैं।
आवंटन में इतना इतनी ज़्यादा गड़बड़ है। और दूसरा एक और मैं ध्यान खींचना चाहूँगा, पिछले एक लंबे समय से हमारी टीम यहाँ पर जुटी हुई है। यहाँ पर जो बार बार कहा जा रहा है कि आम आदमी के लिए दरवाजे खुले हुए हैं, दरवाजे खुले हुए हैं, एक मैं इंसिडेंट यहाँ पर इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहूँगा। एक महिला यहाँ पर हमारे पास आई, क्योंकि उसकी उसका जो बच्चा है छोटा सा, वो तेरह दिन से वेंटिलेटर पर है। वो आकर के बार बार यहाँ पर गुहार लगा रहा है, बार बार उन्होंने रिक्वेस्ट दी और उसका इलाज जो है वो आगे नहीं हो पा रहा, तेरह दिन से वेंटिलेटर पर है उस बच्चे का। दो लाख रुपए उसमें बिल बन गया, आगे जो है हॉस्पिटल उसमें कार्रवाई नहीं कर रहा। अगर दिल्ली के अंदर आप यहाँ पर वो आयुष्मान कार्ड बनने देते, अपनी राजनीति को दूर रखकर केंद्रीय जो योजनाएं हैं उनको लागू होने देते, तो शायद आज ये नौबत नहीं आ पाती। लेकिन उसमें भी राजनीतिकरण, उसमें भी मोहल्ला क्लिनिक तो इनके सबसे बेस्ट हैं। मोहल्ला क्लिनिक तो पूरी दुनिया फॉलो कर रही है मोहल्ला क्लिनिक। बहरहाल वो बात अलग है कि आज पत्रकारों के लिए तो ये दरवाज़ा नहीं खुल रहा है, लेकिन दो बार दरवाज़ा खुला था। Arvind kejriwal गए थे, मनीष सिसोदिया की पत्नी सीमा सिसोदिया जो भर्ती हैं एक प्राइवेट अस्पताल में, उनसे मिलने के लिए, और लोग लगातार वो किसी की बीमारी पर सवाल तो नहीं उठाना चाहिए, लेकिन बात यही है कि उनके लिए दरवाज़ा खुला, क्योंकि आम आदमी के लिए कहा जाता था ना कि वीआईपी कल्चर यहाँ पर ऐसा होगा कि आम आदमी ही वीआईपी है, लेकिन यहाँ पर वीआईपी कौन है वो हम सुबह से देख रहे हैं। शैली ओबराय यहाँ आई थी, उनको इजाज़त थी अंदर जाने की। राघव चड्ढा कुछ देर पहले यहाँ पर पहुँचे, उनको इजाज़त थी अंदर जाने की। आले मोहम्मद इकबाल पहुँचे, सौरभ भारद्वाज जो यानी कि क्रीम लीडर है आम आदमी पार्टी की, उनको जाने की इजाज़त है। आम जनता को हम कब से यहाँ पर इंतज़ार कर रहे हैं, पत्रकार यहाँ इंतज़ार, हम भी एक आम जनता हैं, हम भी देखना चाहते हैं ऐसा क्या है, वो स्मार्ट लाइटिंग कैसी होती है, हम भी एक बार देखना चाहते हैं ऐसा अठासी लाख रुपए की उस लाइटिंग में क्या था, लेकिन यहाँ पर अंदर जो है वो नहीं जाने दिया जा रहा है। बहरहाल देखना होगा अब और कितना लंबा इंतज़ार होगा और, और क्या खुलासे जो है यहाँ पर होंगे। आम आदमी, क्योंकि ये बार बार पोर्ट्रे किया जा रहा था ना, आम आदमी है, आम आदमी है, आम आदमी है, इसलिए अब ये आम आदमी कब खास बन गया पिछले आठ नौ सालों में, इतना परिवर्तन कैसे हो गया, इसको लेकर के लगातार सवाल उठ रहे हैं। और सवाल इसलिए भी उठ रहे हैं कि ऐसा क्या था उस दो करोड़ साठ लाख रुपए की बिजली फिटिंग में। बहरहाल अब आपकी जो भी प्रतिक्रिया आप ज़रूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।